टेक कमपनी एपल ने मंगलवार रात यानी 12 सितंबर को अपने वंडरलस्ट इवेंट में आईफोन 15 सीरीज को लॉंच कर दिया है लेकिन क्या नया फोन लेना सही है और ये आईफोन 14 से कितना अलग है आईए इस वीडियो में आपको बताते हैं नमस्कार मैं हूँ प्रेना सागर और आप देख रहे हैं The Vocal News भारत में आईफोन 15 के 128 GB वेरियंट की कीमत 79,900 रुपीज और आईफोन 15 प्लस के 128 GB वेरियंट की कीमत 89,900 रुपीज रखी गई है आईफोन 15 प्रो के 128 GB वेरियंट की कीमत 1,34,900 और प्रो मैक्स के 256 GB वेरियंट की कीमत 1,59,900 रुपीज रखी गई है कमपनी ने इस बार आईफोन की कीमतों में चेंजेस कुछ भी नहीं किये हैं जिस प्राइस पर आईफोन 14 को लॉंच किया गया था उसी प्राइस पर आईफोन 15 सीरीज को भी लॉंच किया गया है हाला कि फोन के स्पेसिफिकेशन में कई बड़े अपडेट किये गए हैं एपल ने पहली बार बेस वेरियंट के आईफोन में 48 मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा और टाइप C चार्जिंग पोर्ट दिया है हाला कि कमपनी ने फोन की चार्जिंग स्पीड में कोई भी बदलाब नहीं किया है और बैटरी लाइफ में भी कोई चेंजेज नहीं है दोनों में समान 20 घंटे तक की वीडियो प्लेबैक की बैटरी लाइफ मिलती है दूसरी तरफ आइफोन 14 सीरीज डिसकांटेट प्राइस पर भी अविलेबल है ऐसे में अगर किसी को नया आइफोन लेना है तो दोनों में से कौन सा अच्छा उप्शन होगा इसके अलावाब आप जिनके पास पिछले साल लॉंच हुआ आइफोन है तो क्या उन्हें आइफोन अप्डेट करना चाहिए और क्या आइफोन 15 लेना सही रहेगा अगर आप लेटिस्ट प्रोसेसर, बहतर कैमरा और टाइप सी चारज您 कोर्ट के साथ आइफोन खरीदना चाहते हैं तो आप आइफोन 15 खरीद सकते हैं आइफोन 14 में 12 MP का प्राइमरी कैमरा मिलता है जबकि आइफोन 15 में 48 MP का प्राइमरी कैमरा मिलता है फोटोग्रफी करने वाले लोगों के लिए iPhone 15 में अपग्रेड करना बहतर option हो सकता है वही नए iPhone के सभी variant में Dynamic Island का भी feature मिलेगा ये feature पिछले साल company ने Pro और Pro Max variant में दिया था साथ ही नए color option भी मिल रहे हैं अगर आप पहली बार iPhone लेने जा रहे हैं तो फिर आपको iPhone 15 लेना चाहिए वही अगर आपका budget कम है तो iPhone 14 भी खरीच सकते हैं आपको बता दूँ कि Apple ने iPhone 15 Pro और iPhone 15 Max Pro के कैमरे में कोई भी बदलाब नहीं किये है iPhone 14 Pro और iPhone 14 Max में 48MP प्लस 12MP प्लस 12MP का triple camera दिया गया है यही camera setup नए iPhone 15 Pro और iPhone 15 Max Pro में भी दिया गया है इसी के साथ iPhone 14 और 15 दोनों में ही company 20W के charger से 30 मिनट में 50% phone की बैटरी चार्ज होने का दावा करती है company की official website के अनुसार सभी phone में वही charging speed मिलती है जो iPhone 14 सीरीज में मिलती है तो ऐसे में आप कौन सा iPhone खरीदना पसंद करोगे do let us know in the comments below और ऐसी वीडियो के लिए keep watching the vocal news